हेलो एवरीवन, तो I hope कि आप लोग सब अच्छा कर रहे होंगे और, uh, this is Diwali time, so मैं एथनिक वियर में एक वीडियो बना रहा हूँ यहाँ पे। सो, मुझे लगता है कि आप लोग के लिए बहुत ज़रूरी वीडियो रहेगा और आप लोग इसको पूरा अंत तक देखिएगा, ठीक। तो आज मैं आपके साथ इंस्टेंटेनियस Axis ऑफ रोटेशन जो कॉन्सेप्ट है वो डिस्कस करने वाला हूँ, ठीक। तो ये जो कॉन्सेप्ट है दोस्तों, ये कॉन्सेप्ट आपको कई बार आप, अ, देखेंगे कि कुछ सवाल होते हैं जिसमें आप थोड़ा स्टक हो जाते हैं वेलोसिटीज को लेके, एक्सेलेरेशन को लेके, कि कैसे आप जो रिजिड बॉडी है उसके आप डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट के एक्सेलेरेशन और वेलोसिटी किस तरह से निकालेंगे, ठीक। तो मतलब मैं आपको बहुत ही क्रूड में बता रहा हूं कि यहाँ पर यूज होगा कॉन्सेप्ट, आप ये आपके ऊपर है, ठीक। मैं ये जो कॉन्सेप्ट आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ, ये कॉन्सेप्ट आप किसी भी तरह से यूज कर सकते हैं, ये एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है और आप फ्री टू इसको समझिए, आप कहीं पर भी यूटिलाइज कर सकते हैं, ठीक। तो ये जो कॉन्सेप्ट है दोस्तों, इस कॉन्सेप्ट का नाम है इंस्टेंटेनियस Axis ऑफ रोटेशन। अब ये होती क्या है और इसके मतलब क्या इंपॉर्टेंस है, इसका सिग्निफिकेंस क्या है और कैसे यूज करते हैं, तो इसके बारे में चलिए हम जानते हैं, ठीक। तो सबसे पहले हम लोग ये जो तीन पॉइंट लिखे हैं इसको ध्यान से आप पढ़ लीजिए, ठीक। ये आपको तो पता ही होगा दोस्तों कि अगर एक रिजिड बॉडी है, उस रिजिड बॉडी का जो एंगुलर वेलोसिटी है वो हर पॉइंट का सेम एंगुलर वेलोसिटी होगा, ठीक, राइट। लेकिन वो विथ टाइम चेंज हो सकता है, angular velocity with time change हो सकता है, लेकिन अगर एक रिजिड बॉडी है, किसी भी मोमेंट पे इस पॉइंट का कोई एंगुलर वेलोसिटी है, तो इस पॉइंट का भी same angular velocity at that time होगा, ठीक। तो ये एक बेसिक प्रिंसिपल है किसी भी रिजिड बॉडी का। और यहां पर आप देखेगा कि ये एक छोटा सा पॉइंट है जिसके बेसिस पे पूरा इंस्टेंटेनियस Axis ऑफ रोटेशन का जो कॉन्सेप्ट है वो डिस्कस होगा। तो किसी भी मोमेंट पे मान लीजिए ये इसकी एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा है और ये वीसीएम से जा रहा है, ठीक। किसी भी मोमेंट पे जो पूरा का पूरा रिजिड बॉडी है, एक डेफिनेटली एक ऐसा पॉइंट होगा जिसके रिस्पेक्ट में आप बोल रहे हैं कि सारे पॉइंट जो है रोटेट हो रहे हैं, ठीक। तो यहां पर दोस्तों एक कॉमन रेफरेंस पॉइंट की बात की जा रही है और उस कॉमन रेफरेंस पॉइंट को हम लोग ऐसे मान सकते हैं कि जिस तरह से मान लीजिए मैं आपको बहुत ही सिंपल तरीके से, आ, आपको एक एनालॉजी दे रहा हूं। जैसे आप मान लीजिए रॉड है, ठीक। इस रॉड में ये जो पॉइंट है अगर मान लीजिए यहाँ से आप पकड़ लिए और रॉड को आप रोटेट कर रहे हैं, ठीक, तो ये आपका एक फिक्स्ड Axis ऑफ Rotation या फिक्स्ड पॉइंट ऑफ Rotation बन जाएगा। ऑलराइट, और मैं यहाँ पर ये कहने की कोशिश कर रहा हूं दोस्तों कि ये जो पॉइंट है ये हमेशा फिक्स रहने की जरूरत नहीं है। ऐसा पॉइंट आपको हर मोमेंट पे मिलेगा, भले ही फिक्स Axis हो या ना हो। फॉर एग्जाम्पल, जैसे अगर ये रॉड है दोस्तों, ठीक, और ये रॉड आगे की तरफ जा रही है और रोटेट भी हो रही है, तो आपको हर एक मोमेंट पे एक ऐसा पॉइंट मिल जाएगा जो कि इस तरह से बिहेव करेगा जैसे कि वो पॉइंट फिक्स्ड हो इस पूरी रिजिड बॉडी के लिए। अब अगर आपको उस मोमेंट पे ऐसा एक पॉइंट मिल गया जो कि आपको एक फिक्स्ड Axis ऑफ Rotation की तरह बिहेव कर रहा है, तो आप उस पॉइंट के अबाउट इजीली सारे पॉइंट्स की वेलोसिटी लिख सकते हैं, क्योंकि एट that moment ये जो सारे के सारे पॉइंट हैं दोस्तों रॉड में, मान लीजिए ये है वो instantaneous fix Axis of Rotation, तो इस पॉइंट के अबाउट सारे पॉइंट जो रॉड के हैं वो सर्कल पे रोटेट कर रहे हैं। तो किसी भी पॉइंट की जो वेलोसिटी होगी वो मान लीजिए ये लेंथ होगी multiplied by angular velocity of the rod होगी, और उसकी जो वेलोसिटी का डायरेक्शन होगा इस लेंथ के 90 डिग्री पे होगा, क्योंकि ये एक तरह से फिक्स Axis ऑफ Rotation की तरह काम कर रहा है। लेकिन एक चीज आपको ध्यान देना है कि ये इंस्टेंटेनियसली फिक्स्ड है। कहने का मतलब है कि ये अभी फिक्स्ड Axis की तरह बिहेव कर रहा है, इमीडिएटली आफ्टर let's say one और टू सेकेंड्स ये जो पॉइंट है ये फिक्स Axis की तरह नहीं बिहेव करेगा। Immediately what will happen probably is that ये जो रॉड है थोड़ा आगे पहुंच जाएगा और ये जो फिक्स Axis यहाँ पे था ये हो सकता है यहाँ पे हो जाए। तो अब जो पूरा रॉड है इस पॉइंट के अबाउट रोटेट करने की तरह अपने आप को प्रोजेक्ट करेगा। कहने का मतलब ये है कि आफ्टर सम टाइम आपको इस पॉइंट को फिक्स Axis की तरह मानना है और हर जो पॉइंट यहाँ पर है आपको ऐसे कनेक्ट कर देना है रॉड के पॉइंट से, और इस पॉइंट की वेलोसिटी आर ओमेगा होगी परपेंडिकुलर टू दिस लेंथ। ठीक, मेरे ख्याल से मैं काफी क्लियरली आपको बता पा रहा हूं,
समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना?
और लेकिन यहां पर फिर भी थोड़ा बहुत कंफ्यूजन हो सकता है, तो मैं आपको एक और बार हल्का सा रिपीट कर देता हूं। ठीक, मान लीजिए कि ये आपके पास ऑब्जेक्ट है, ठीक, आपने किसी तरह ये निकाल लिया कि जो इंस्टेंटेनियस सेंटर और इंस्टेंटेनियस Axis ऑफ Rotation है वो ये पॉइंट है। किस तरह आपने निकाल लिया, कैसे निकालना है वो हम डिस्कस करेंगे। ठीक, तो अगर ये इंस्टेंटेनियस Centre of Rotation है दोस्तों, तो पूरा का पूरा जो रिजिड बॉडी है, पूरा रिजिड बॉडी एक तरह से रोटेट कर रहा है अबाउट दिस पॉइंट। तो अगर आपको मान लीजिए इस पॉइंट की वेलोसिटी चाहिए तो आप क्या करेंगे, इंस्टेंटेनियस Centre of Rotation और इस पॉइंट को ऐसे ज्वाइन कर देंगे, और आप ये मानेंगे और आप ये एज्यूम करेंगे कि ये जो पॉइंट है दोस्तों एक सर्कल में रोटेट कर, करने लग रहा है एट दिस मोमेंट, ठीक है। इंस्टेंटेनियसली एक इस सर्कल पे रोटेट करने की कोशिश कर रहा है जिसका रेडियस ये है, लेट्स से ये आर वन है। तो वेलोसिटी उस पॉइंट की दोस्तों, उस पॉइंट की वेलोसिटी जो है टेंजेंशियल टू द सर्कल होनी चाहिए। तो इस डायरेक्शन में वेलोसिटी होगी, ये 90 डिग्री होगा, और कितनी वेलोसिटी होगी, अगर एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा है तो R one into omega velocity होगी, ठीक। और अगर मान लो आपको इस पॉइंट की वेलोसिटी चाहिए, ये जो इंस्टेंटेनियस Centre of Rotation है ये पूरी बॉडी के लिए है, तो अब, अब आपको उस पॉइंट की वेलोसिटी के लिए आपको दोस्तों बस ये पॉइंट कनेक्ट कर देना है इंस्टेंटेनियस Centre of Rotation से, और आपको ये एज्यूम करना है कि ये पॉइंट एक सर्कल पे रोटेट करने लग रहा है जिसका रेडियस अब आर टू है और इसकी जो वेलोसिटी है वो परपेंडिकुलर टू दैट रेडियस है। ऐसी तरह से तो होते हैं सर्कुलर मोशन, है कि नहीं, टेंजेंशियल वेलोसिटी होगी, ये 90 डिग्री होगा, और इसकी वेलोसिटी कितनी होगी दोस्तों, आर टू इंटू ओमेगा होगी, ठीक। तो दोस्तों ये जो कॉन्सेप्ट है बहुत ही इंटरेस्टिंग है और ये आपको बहुत सारे क्वेश्चंस हो सकता है काफी इजीली सॉल्व करने में हेल्प करे, ठीक। तो अब हम जान लेते हैं किस तरह से हम लोग इंस्टेंटेनियस Centre of Rotation निकाल सकते हैं, ठीक। Let us see. तो किसी भी रिजिड बॉडी का इंस्टेंटेनियस Centre of Rotation निकालने के लिए आपको एटलीस्ट इन दो चीजों में से एक पता होनी चाहिए। या तो आपको दो पॉइंट्स की वेलोसिटी पता हो, दो किसी भी दो पॉइंट की वेलोसिटी पता हो रिजिड बॉडी में, दो अलग-अलग पॉइंट की वेलोसिटी पता हो, या तो किसी एक पॉइंट की वेलोसिटी पता हो और उसकी एंगुलर वेलोसिटी पता हो ऑब्जेक्ट की, ठीक। चलिए देखते हैं कैसे हम लोग इन दोनों सिचुएशन में इंस्टेंटेनियस Centre of Rotation निकाल पाते हैं, ठीक। अब आप देखेगा यहां पर जो पहला फिगर है, इस पहले फिगर में आप ध्यान से देखिए, मैं मान लेता हूं कि मेरे पास ये जो दो पॉइंट है, इन दोनों पॉइंट की वेलोसिटी पता है मुझे। तो इन दोनों पॉइंट की वेलोसिटी मान लीजिए वी ए और वी बी है, ठीक। तो अगर मान लीजिए instantaneous Centre of Rotation exist करता है तो डेफिनेटली वो कहां लाई करेगा? अगर इस वेलोसिटी के परपेंडिकुलर में लाइन ड्रॉ करूं तो उसको इस लाइन पे लाई करना चाहिए, है कि नहीं? क्योंकि अगर इंस्टेंटेनियस Centre Rotation है तो वेलोसिटी उस लाइन के परपेंडिकुलर होगी, line joining instantaneous Centre of Rotation and the point A.
अब मुझे पता नहीं है इस लाइन में कहाँ है इंस्टेंटेनियस Centre of Rotation, तो मैं दूसरी वेलोसिटी की तरफ जाऊंगा, ये दूसरी वेलोसिटी है, इसका भी परपेंडिकुलर ड्रॉ करूंगा, तो दोनों लाइन में वो इंस्टेंटेनियस Centre of Rotation लाई करना चाहिए। तो दोनों का जो इंटरसेक्शन पॉइंट है दोस्तों सी, ये है इंस्टेंटेनियस Centre of Rotation, ठीक। तो अब यहां पर दोस्तों अगर मान लीजिए मुझे ये डिस्टेंस पता है, ये डिस्टेंस मान लीजिए टू मीटर्स है, हाइपोथेटिकली मैंने एज्यूम कर लिया टू मीटर है, और मुझे यहां पर एंगुलर वेलोसिटी नहीं दी हुई है, तो क्योंकि मुझे पता है टू सेंटीमीटर डिस्टेंस है और ये इंस्टेंटेनियस Centre of Rotation है, मैं यहां पे लिख सकता हूं टू इंटू ओमेगा, जो आर ओमेगा है वो वेलोसिटी ऑफ बी होगा, तो ओमेगा मुझे मिल जाएगा वी बी बाई टू, ठीक। अब मुझे अगर ओमेगा मिल गया तो मैं किसी भी पॉइंट की वेलोसिटी निकाल सकता हूं दोस्तों। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं इस सेंटर से कोई पॉइंट यहां कनेक्ट करता हूं इस तरह से, और ये डिस्टेंस मान लीजिए कि थ्री मीटर्स है, तो इस पॉइंट की जो वेलोसिटी होगी वो परपेंडिकुलर टू that line होगी इस डायरेक्शन में, ओके, और इसका जो मैग्नीट्यूड होगा दोस्तों वो होगा थ्री इंटू ओमेगा। तो आप देख रहे होंगे यहां पर कि कितना आसानी से हम लोग वेलोसिटी निकाल पा रहे हैं आफ्टर फाइंडिंग आउट कि इंस्टेंटेनियस Centre of Rotation कहां पर है, ओके। अब कई बार ऐसा हो सकता है कि दो पॉइंट की जो वेलोसिटी है वो मुझे इस तरह से दी हुई है कि अगर मैं ए का परपेंडिकुलर ड्रॉ करूं तो वो पॉइंट बी से पास हो रहा है, तो दो पॉइंट की वेलोसिटी तो दी हुई है, लेकिन ये जो लाइन है दोनों का परपेंडिकुलर है, मेरे पास दो लाइन नहीं है, तो मैं क्या करूंगा, मैं इस वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड मुझे पता होना चाहिए। इस वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड मान लीजिए थ्री है, थ्री मीटर पर सेकेंड, और इसका टू है, तो मैं इस लेंथ को प्रोपोर्शनेटली ड्रॉ करूंगा, ठीक, और उसके बाद एस इस तरह से मैं लाइन ड्रॉ कर दूंगा, तो मुझे यहाँ पे इंस्टेंटेनियस Centre of Rotation मिल जाएगा। तो ये लेंथ मेरी टू होनी चाहिए और ये लेंथ मेरी थ्री होनी चाहिए, ठीक। और जो सेकंड पॉइंट है दोस्तों, वेलोसिटी ऑफ एक पॉइंट हमको पता हो और एंगुलर वेलोसिटी पता हो तो भी हमें इंस्टेंटेनियस Centre of Rotation पता लग सकता है। वो कैसे, चलिए फटाफट देख लेते हैं। मान लीजिए मुझे सिर्फ आ, मान लीजिए इसमें बी का वेलोसिटी मुझे नहीं पता है, ये मुझे नहीं मालूम बी का वेलोसिटी क्या है। मुझे पता है दोस्तों कि ओमेगा क्या है, ठीक, और क्योंकि मुझे एक पॉइंट की वेलोसिटी पता है तो मैं अगर इसके परपेंडिकुलर ऐसे लाइन ड्रॉ करूंगा तो इंस्टेंटेनियस Axis ऑफ Rotation इसी लाइन में कहीं पर होगा, ठीक। तो इस लाइन पे अगर वो कहीं पर भी है, मुझे बस ये पता करना है कि कितने डिस्टेंस पे है इस लाइन पे पॉइंट ए से। वो कैसे निकालेंगे, मान लीजिए वो डिस्टेंस है x. Omega पता है मुझे, तो ओमेगा इंटू एक्स मैं वी ए के बराबर इक्वेट कर दूंगा और यहां से मुझे एक्स की दूरी मिल जाएगी दोस्तों, वी ए बाई ओमेगा। ठीक, तो इस तरह से आप देख रहे होंगे कि हम लोग बड़े आराम से इंस्टेंटेनियस Centre of Rotation या इंस्टेंटेनियस Axis ऑफ Rotation हम लोग आसानी से निकाल सकते हैं। ठीक, यहां पर हो सकता है कुछ लोग कंफ्यूज हो रहे हो, कभी मैं Centre of Rotation बोल देता हूं, कभी Axis ऑफ Rotation बोल देता हूं। ठीक, तो जो Axis ऑफ Rotation है वो उस Centre of Rotation से पास हो रही है और परपेंडिकुलर टू योर स्क्रीन है। ठीक, तो मैं उसको इंटरचेंजेबली थोड़ा यूज कर रहा हूं। अब दोस्तों हमने कॉन्सेप्ट तो डिस्कस कर लिया है, लेकिन कितना बार ऐसा होता है कि हम लोग कॉन्सेप्ट डिस्कस कर लेते हैं और हमसे सवाल नहीं होता है। तो चलिए एक सवाल तो एटलीस्ट बनता है यहाँ पे कि हम लोग डिस्कस कर लेते हैं और किस तरह से हम यूटिलाइज करेंगे एग्जैक्टली हम लोग देख लेते हैं एक न्यूमेरिकल के माध्यम से। ठीक, तो ये न्यूमेरिकल मेरे ख्याल से आप लोग देख पा रहे होंगे कि एक लैडर है यहाँ पर, ओके, और इस लैडर की जो वेलोसिटी ऑफ ए है वो दी हुई है हमें वन मीटर पर सेकेंड, और हमको यहाँ पर वेलोसिटी ऑफ पॉइंट बी निकालना है, एंगुलर वेलोसिटी निकालना है और kinetic energy of the ladder भी निकालना है। तो लैडर को यहाँ पर मैं एक रिजिड बॉडी मानूंगा। ठीक, अब सबसे पहला काम क्या करेंगे, स्टेप नंबर वन, यहां पर आप लोग पॉज भी कर सकते हैं वीडियो, अगर आपको थोड़ा डिटेल में क्वेश्चन समझना है आप डेफिनेटली यहां पर आप पॉज करके समझ लीजिए क्वेश्चन। ठीक, तो मैं आगे बढ़ता हूं। यहां पर सबसे पहला स्टेप क्या है दोस्तों, step number one is to find instantaneous centre of rotation. अब कैसे निकालेंगे उसको? उसको निकालने के लिए हमने क्या सीखा है, हमको परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है जो दो वेलोसिटी गिवन है हमारे पास। पहली वेलोसिटी वी ए है, ठीक, तो वेलोसिटी ऑफ ए के परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लूंगा तो मेरी जो इंस्टेंटेनियस Centre of Rotation है इस लाइन में लाई करनी चाहिए कहीं पर भी। ठीक, अब मुझे हालांकि वेलोसिटी ऑफ बी नहीं मालूम है, लेकिन एक अच्छी चीज ये है कि डायरेक्शन ऑफ बी पता है, तो मुझे बस बी के वेलोसिटी के परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करनी है, तो दोनों का इंटरसेक्शन पॉइंट मिल गया मुझे। ये पॉइंट दोस्तों इंस्टेंटेनियस Centre of Rotation बन जाएगा। ओके, तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर एंगुलर वेलोसिटी निकाल लेते हैं। कैसे निकालेंगे? आप पॉज करके वीडियो खुद से भी कर सकते हैं सवाल। अब देखिए, ये लेंथ ऑफ लैडर जो है 40 मीटर्स दी हुई है, ये एंगल थीटा है, तो अगर ये लेंथ मुझे पता लग जाए तो angular velocity times that length is 1। तो इस लेंथ का क्या वैल्यू है? वैल्यू है दोस्तों 40 कॉस theta, ठीक। तो मैं यहां पे बोलूंगा length 40 cos theta into angular velocity omega, ये मेरा 1 के बराबर होना चाहिए, क्योंकि ये एक फिक्स Axis की तरह बिहेव करेगा इंस्टेंटेनियस Centre of Rotation. तो at this moment only, again and again मैं रिपीट कर रहा हूं, ये हमेशा के लिए फिक्स नहीं है, एट this moment ये फिक्स्ड है। तो ओमेगा कितना हो जाएगा, 1 डिवाइडेड बाई 40 कॉस थीटा। तो देखिए कितना इजीली हमें एंगुलर वेलोसिटी पता लग गई है। अब मान लीजिए मुझे वेलोसिटी ऑफ बी पता करनी है, वेलोसिटी ऑफ बी कैसे निकलेगा? ये लेंथ मुझे अगर पता लग जाए तो omega into that length is velocity of B, और वो लेंथ कितनी है आप यहां देख पा रहे होंगे कि ये लेंथ है 40 साइन थीटा, ठीक। तो यहां पर मैं लिखूंगा omega into 40 sine theta, this is equal to velocity of B. तो वेलोसिटी ऑफ बी दोस्तों हो जाएगा ओमेगा जो 1 बाई 40 कॉस थीटा है इंटू 40 साइन थीटा, जो हो जाएगा टैन थीटा दोस्तों। तो I hope आपको बड़े आराम से ये वेलोसिटी निकालना समझ में आ रहा होगा। आखिरी पार्ट क्या था दोस्तों? आखिरी पार्ट भी इंटरेस्टिंग है। यहाँ पर हमको निकालना था काइनेटिक एनर्जी। अब kinetic energy of the rigid body का फॉर्मूला क्या होता है? फॉर्मूला होता है दोस्तों हाफ, अगर हमारे पास फिक्स Axis ऑफ Rotation है I F into omega square, या अगर फिक्स Axis नहीं है तो half M into velocity of centre of mass square plus half I C M omega square. अब आप मुझे ये बताइए, क्या यहां पर फिक्स Axis ऑफ Rotation है या नहीं है? तो यहां पर आप देखेगा कि एक पहली नजर में आप ये पाएंगे कि फिक्स Axis Rotation शायद नहीं आपको देखने को मिले, लेकिन हम ये अगेन एंड अगेन डिस्कस कर रहे हैं कि ये जो पॉइंट है दोस्तों, ये एक फिक्स Axis की तरह बिहेव कर रहा है एट that moment. तो उस मोमेंट की जो काइनेटिक एनर्जी होगी, अगर मैं इस इंस्टेंटेनियस Centre of Rotation के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकाल लेता हूं, तो सिंपली मुझे high half sorry half into moment of inertia about this axis into omega square करना पड़ेगा। तो मेरे पास डायरेक्टली जो है मुझे यहां पर काइनेटिक एनर्जी में देखने को मिल जाएगी, ठीक। और अगर आपको ये फॉर्मूला नहीं यूज करना है तो उसके लिए आपको आईसीएम तो पता ही है दोस्तों, M L square by twelve, आपको वीसीएम पता करना है। कैसे पता करेंगे आप वीसीएम? आपको सेंटर ऑफ मास सेंटर पे लोकेट करना है, ये रहा सेंटर ऑफ मास, और उस सेंटर ऑफ मास पे आपको इस इंस्टेंटेनियस Centre Rotation से ऐसे लाइन ड्रॉ कर देनी है, ठीक। और इस लेंथ का आपको पता करना है कि ये लेंथ कितनी है।
ऑलराइट, ये लेंथ मान लीजिए अगर x है तो velocity of centre of mass दोस्तों हो जाएगी x इंटू ओमेगा। ठीक, ये आपको value of x moment of inertia about fix axis निकालने के लिए भी जरूरत पड़ेगी। ठीक, तो मैं यहां पर इस वीडियो को मिडल ऑफ द प्रॉब्लम ही रोक रहा हूं, क्योंकि मैं चाहता हूं कि आप ये लास्ट पार्ट खुद से करें, क्योंकि यहां पर सिर्फ अब कैलकुलेशन बची हुई है। तो आई होप आप लोग ये सवाल सॉल्व करके कमेंट में जरूर लिखेंगे। ठीक, so thanks for watching this video and I hope ये कॉन्सेप्ट आपको बहुत सारे सवाल लगाने में हेल्प करेगा। ठीक, थैंक यू।
भाई मजा आया। और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूं।